स्वागत है सभी क्यूरियस माइंड्स का Jani Nature Curiosity के नए वीडियो में। मेरे सामने आप देख पा रहे हैं, मैं इस वक्त मौजूद हूँ एक खेत में और इस खेत में शाम के समय आ जाते हैं ढेर सारे मोर। जी हाँ, Indian peafowl. और आज हम डिटेल में बहुत ज़्यादा विस्तार में बातें करेंगे मोर के बारे में। मैं आपके साथ ढेरों इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ, क्योंकि हमारा राष्ट्रीय पक्षी है और इसकी पॉपुलेशन जो है डिक्लाइन होती जा रही है, इसका जो हैबिटेट है बहुत कम होता जा रहा है। तो इसके प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए मैं कोशिश करूँगा आपके साथ जितना हो सके डिटेल में आज इंफॉर्मेशन शेयर करूँ। आपने भी सुना होगा, लोग कहते हैं yeh dil maange MOR। तो आइए मोर के बारे में बात करेंगे। ये जो मोर है, ये मोर इसको Indian peafowl कहा जाता है और कॉमनली इसको Blue peafowl कहते हैं। और ये एक peafowl की species है जो Indian subcontinent की नेटिव species है और इसको कई देशों में इंट्रोड्यूस भी किया गया है बाद में। जैसे हम एक एग्जांपल दूँ तो अमेरिका का जो फ्लोरिडा राज्य है वहाँ पर भी मोर की बहुत आबादी है इंडियन, Indian peafowl की, क्योंकि वहाँ पर India से उनको लेके गए थे और वहाँ पर वो बहुत अच्छे से अडेप्ट किया है उन्होंने और उनकी पॉपुलेशन वहाँ पर बढ़ती जा रही है। तो peacock एक सिंबल माना जाता है प्यार का, ब्यूटी का, हार्मनी का, रॉयल्टी का, और इन्हीं का, कई कारणों से इनको और इन्हीं कई कारणों से इनको national bird घोषित किया गया था, national bird of India, हमारा भारत का राष्ट्रीय पक्षी। ये जो अब हम जब भी मोर कहते हैं तो हम इंग्लिश में इनको peacocks कहते हैं, राइट। लेकिन peacock term जो है ये बहुत गलत यूज़ किया जाता है क्योंकि peacock exclusively male के बारे में बात करता है, पीहेन फीमेल के लिए यूज़ होता है। और इन, ये जब साथ में होते हैं, जब हमको कॉमनली इनको साथ में बोलना है तो हम peafowl शब्द का इस्तेमाल करेंगे। यानी आज हम बात कर रहे हैं peafowls के बारे में। आ, इनकी जो बच्चे होते हैं इनको पी चिक्स कहा जाता है और जब ये साथ में होते हैं, एक साथ कई सारे peafowls देखने मिलते हैं, तो इनको एक पॉपुलर टर्म है जिसमें इनको मस्टर कहा जाता है, जब एक साथ दिखाई देते हैं। तो ये थोड़ा बहुत हमको जानना चाहिए पहले। अब मेल फीमेल्स की बात कर ही रहे हैं तो मेल और फीमेल में फ़र्क क्या होता है वो भी समझ लेते हैं। Peahens जो होती है वो उनका, उनमें ब्लू कलरेशन और लस्ट्रस नेक हमको नहीं दिखाई देती। उनकी जो नेक होती है, गर्दन होती है, वो ग्रीन कलर की होती है। पीहेन की नेक ग्रीनिश होती है और जो फॉलो होता है ग्रीनिश कलर बैक में भी। और peacock जो होता है उसका नेक स्पार्कलिंग ब्लू कलर का दिखाई देता है। फीमेल्स जो है मेल से छोटी होती है, वेट में भी, विंग स्पैन में भी। मेल्स जो है बड़े होते हैं क्योंकि उनमें टेल होती है जिसको कॉमनली हम ट्रेन भी कहते हैं। बोथ जो मेल फीमेल है उनके सर पर हमको क्रेस्ट दिखाई देता है।
Peacock यानी जो मेल Peafowl है, इनका ब्राइट Feathers होता है और ये डिस्प्ले करते हैं इन ब्राइट Feathers को जब ये कोर्टशिप डिस्प्ले कर रहे होते हैं, जब ये मेटिंग के पीरियड में होते हैं। Peafowl जो होता है, इनका अपीयरेंस वेरी करता है स्पीसीज टू स्पीसीज। आगे मैं स्पीसीज के आपको बताऊंगा दूसरी कौन सी स्पीसीज है, लेकिन जो Indian peacock है इनका एक फ्लैशी प्लूमेज होता है, एक ब्राइट ब्लू इनका सर होता है, गला होता है, और ये अट्रैक्ट और ये अट्रैक्ट करने के लिए एक पोटेंशियल मेट को, अगर हम फीमेल पीहेन की बात करें तो पीहेन में हमको ब्राउन कलर दिखाई देता है। ये ब्राउन कलर जो है फीमेल को, फीमेल Peafowl को मदद करता है कैमोफ्लाज करने में, बचने में, छुपने में इनके जो प्रेडेटर्स होते हैं, क्योंकि फीमेल वल्नरेबल होती है ख़ास तौर पर जब वो अंडे देती है, उनको इंक्यूबेट करती है उस दौरान, तो ये ब्राउन रंग फीमेल्स को मदद करता है। इस वीडियो में हम पार्ट्स में इंफॉर्मेशन समझ रहे हैं peacocks के बारे में, तो आइए अब हम बात करेंगे इस species Indian peafowl के बारे में। तो जो Indian peafowl है उसमें जो मेल peacock होता है वो ब्राइटली कलर्ड होता है, प्रीडोमिनेंटली हमको ब्लू रंग दिखाई देता है और फैन लाइक क्रेस्ट होता है। ये ट्रेन होती है लंबी सी इसके कारण, और उन उन Feathers पर हमको कलरफुल आई स्पॉट्स दिखाई देते हैं। और ये जो स्टिफ Feathers ये रेस करते हैं, इनको क्विवर करते हैं यानी शेक करते हैं जब ये कोर्टशिप डिस्प्ले कर रहे होते हैं तब। Indian peafowl जो है ये मेनली ग्राउंड पर रहता है, ओपन फॉरेस्ट या फिर ऐसी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ जगह जहाँ पर खेती हो रही होती है, वहाँ पर इनको कई सारी खाना मिल जाता है, जैसे कि फोरेज करते हैं आसानी से यहाँ पर। जैसे ये ढूंढते हैं बेरीज, अनाज, ये शिकार भी कर पाते हैं, सांप, चूहे, चिपकली। इनका जो एक लाउड कॉल होता है ये इनको मदद करता है, इनसे हम इस कॉल से हम इनको ढूंढ सकते हैं कहाँ पर है। और ख़ास तौर पर फॉरेस्ट में जब हम मोर का आवाज़ सुनते हैं, लाउड कॉल सुनते हैं, तो हमको पता चलता है कि कोई प्रेडेटर आसपास है, जैसे टाइगर। और ये जब फॉरेस्ट, एक चीज़ आप नोटिस करोगे जब भी इनको खतरा महसूस होता है तो उड़ने के बजाय ये ये जो छोटी घास होती है, अंडरग्रोथ जिसको कहते हैं, वहाँ पर से ये चुपचाप भागना भागने में विश्वास रखते हैं, ना कि उड़ने में। लेकिन उड़ने में ये तब विश्वास रखते हैं जब इनको रोस्ट करना होता है। ये बड़े बड़े पेड़ों पर जा कर के उड़ के बैठ जाते हैं। आगे उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। मोर के ये जो खूबसूरत रंग है वो हमको अट्रैक्ट करते हैं, बहुत खूबसूरत दिखाई देते हैं। ये जो प्लूमेज है peacock का, Indian peacock का, वो most iridescent blue green plumage होता है, यानी कि मेटेलिक ब्लू ग्रीन प्लूमेज है। और और इनके Feathers पर हमको आंखों के आंखों जैसे निशान, आई स्पॉट्स दिखाई देते हैं, और ख़ास तौर पर तब दिखाई देते हैं जब ये अपने पंखों को फैन की तरह खोल देते हैं।
India ने जो है ब्लू peafowl को, Pavo cristatus को national bird of India घोषित किया था हमने 1963 में, और इसीलिए किया गया क्योंकि इनका एक लॉन्ग स्टैंडिंग एसोसिएशन है आ, हमारी लाइफ के साथ, हमारे कल्चर के साथ, भारतीय लोगों के, और इसी इन्हीं एस्पेक्ट्स को देखकर इसको राष्ट्रीय पक्षी बनाया गया। और एक बात जो खास है, आ, मदद की होगी इसको आ, राष्ट्रीय पक्षी बनाने में, वो है कि इतना खास बर्ड है, एंशंट है, मेजेस्टिक है, रॉयल है, फिर भी ये कॉमन बर्ड है, यानी कि पूरे भारत में पाया जाता है। तो एक फैक्टर है जिसके कारण इनको बनाया गया होगा। आज ये बर्ड रिप्रेजेंट करता है India को। जैसे India बहुत खूबसूरत है, हमारा देश बहुत खूबसूरत है और कलरफुल है, वैसे ये बर्ड भी बहुत कलरफुल और खूबसूरत है। ये आज बर्ड भारत को रिप्रेजेंट करता है और, और हम इंडियंस का फैसिनेशन इन बर्ड के साथ काफ़ी पुराना है। अ, हमारी हिस्ट्री, हमारे आर्ट, हमारे लोकगीत, काफ़ी सारी जगह पर peacocks को यानी कि पीफाउल्स को जगह मिलती है। अब अगर हम इस species की Classification पर आए, जो Indian peafowl जो है ये सभी फैसेंट में सबसे बड़ा होता है। और इसके हैबिटेट की बात करें तो जो फॉरेस्ट की ओपन फॉरेस्ट होते हैं, फॉरेस्ट के जो एजेस होते हैं, फार्म के फार्म्स में रहना पसंद करते हैं। यहाँ तक कि अब अर्बन एनवायरनमेंट्स में भी ये काफ़ी ज़्यादा अडेप्ट कर रहे हैं। फेसेंट जो है ये ग्रुप ऑफ बर्ड है जो बिलोंग करता है ऑर्डर गैलीफॉर्मेस और फैमिली फैसिनिडे, जिसमें फेसेंट्स, पैस्ट्रिजेस, क्वेल्स ये सारे आ जाते हैं। फैमिली जो फैसिनिडे है ये लार्जेस्ट और मोस्ट डाइवर्स असेंबलेज है, जिसमें 51 species आती है दुनिया भर के जो फेसेंट्स है, जिसमें से 17 species India में देखी जाती है, लेकिन इनके बारे में काफ़ी कम इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। दुनिया में सिर्फ Indian peafowl नहीं है, दूसरी भी species है, लेकिन Indian peafowl जो है ये काफ़ी सबसे खूबसूरत और सबसे लीस्ट कंसर्न बोल सकते हैं कैटेगरी में आता है, क्योंकि इनकी पॉपुलेशन हेल्दी है और डिक्लाइन होने के बावजूद भी हम कंसर्न नहीं है उतने ज़्यादा। जहाँ तक हम दूसरे peacocks की बात करें, पीफाउल्स की बात करें, तो जो ग्रीन peafowl है, जो कि जावा peafowl के नाम से जाना जाता है, ये एक एंडेंजर्ड species है और ये साउथ ईस्ट एशिया में पाई जाती है। आगे बताऊंगा दूसरी species के बारे में। तो सबसे पहले Classification इन बर्ड का कुछ इस तरीके से है।
दुनिया में जो है तीन स्पीसीज पाई जाती है पीफाउल्स की, जिसमें बर्मीज बर्मीज पीफाउल जिसका साइंटिफिक नाम है पावो म्यूटिकुस अफ्रीकन पीफाउल है, कॉन्गो पीफाउल है, जिसका साइंटिफिक नाम है कॉन्गेनेंसिस और इंडियन पीफाउल यानी पावो क्रिस्तातुस, जो इंडियन subcontinent में पाया जाता है। ये तीन स्पीसीज है पीफाउल्स की दुनिया भर में। अगर जियोग्राफिकल रेंजेस की बात करें तो ये जो दूसरे दो ये जो हमारा साउथ ईस्ट एशियन और इंडियन subcontinent का जो Peacock है, ये इनकी टेरिटरी ओवरलैप नहीं होती है। लेकिन ये जो इंडियन पीफाउल की स्पीसीज़ है वो लो प्लेन्स में रहना पसंद करती है 600 मीटर के नीचे वाली एल्टीट्यूड की जगह पर। Peacock जो है वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है इंडियन subcontinent में, सारे, बहुत सारे स्टेट्स में India के पाए जाते हैं, सारे ही स्टेट्स में। और कहीं पर पॉपुलेशन इनकी ज़्यादा है, कहीं पर कम हो रही है, राजस्थान में ज़्यादा है, मथुरा, चित्रकूट ऐसी जगहों पर ज़्यादा है, और गुजरात, महाराष्ट्र यहाँ पर भी अच्छी पॉपुलेशन है, साउथ में भी इनकी पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है। लेकिन जब भी मैं पॉपुलेशन बढ़ने की बात करता हूँ तो इसका ये मतलब नहीं है कि पहले जो इनका ओरिजिनल एक्सटेंट था उतना पॉपुलेशन तो नहीं है, क्योंकि इनका शिकार होता है, इनके प्रेडेटर्स है जैसे कि लेपर्ड, डॉग, जैकल, पाइथन, तो ये भी इनका शिकार करते हैं, इंसान शिकार करते हैं, तो इनकी पॉपुलेशन हेल्दी है, लेकिन जो पहले होती थी उतनी नहीं है, कम होती जा रही है। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम फॉरेस्ट को क्लियर कर रहे हैं, काट रहे हैं और उनकी जगह पर हम खेती को बढ़ा रहे हैं। फॉरेस्ट कट कर कर हम खेती ज़्यादा कर रहे हैं और खेतों में हम इनको आने नहीं देंगे तो, तो ये कहाँ जाएंगे। और मोर जो है ये किसानों के दोस्त होते हैं एक तरीके से, जहाँ पर ये सांप, चूहे इनका शिकार करते हैं, इंसेक्ट्स को जो हार्मफुल इंसेक्ट्स हैं उनका शिकार करते हैं। लेकिन ये, ये भी एक्सेप्ट करना होगा कि ये क्रॉप्स को भी नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि ये बहुत सारे कल्टीवेटेड क्रॉप्स को भी खाते हैं। तो एक बैलेंस हमें करना होगा जहाँ पर हम कुछ पार्ट, अगर मोर हमारे खेत में आते हैं तो कुछ पार्ट उनके लिए रखें, ये हम कर सकते हैं। और एक कारण जो मोर का शिकार होता है वो है मोर पंख के लिए। मेल Peacock के जो पंख होते हैं बहुत खूबसूरत होते हैं और लकी माने जाते हैं, हमारे कल्चर के साथ जुड़े हैं। प्रभु कृष्णा जो लॉर्ड कृष्णा है उनके क्राउन में भी मोर पंख रहते थे, तो एक इम्पॉर्टेंट कल्चरल एस्पेक्ट है, इसलिए लोग मोर पंख को रखना चाहते हैं। लेकिन कुछ लोग जो मूर्ख लोग हैं वो मोर का शिकार मेल, ख़ास तौर पर मेल Peacock का शिकार करते हैं, और वो भी तब जब मेल बहुत वल्नरेबल होता है ब्रीडिंग सीजन में, वो ज़्यादा तेज़ नहीं हो पाता और वो वल्नरेबल पोजीशन में होता है, तब इनका शिकार किया जाता है।
और ऐसा करने की कोई एक प्रोटेक्टेड स्पीसीज को इलीगली मारना इसकी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि Peacock जो है ये अपने पंख खुद ही शेड करते हैं, खुद ही गिराते हैं जब इन ब्रीडिंग सीज़न ख़त्म होने आ रहा होता है। मोस्टली जो मैच्योर मेल्स होते हैं तीन साल के एज के बाद जब इनमें मोल्टिंग शुरू होता है तो ये फर्टाइल नहीं रहते हैं उस सीज़न के लिए, और नॉन मैच्योर Peacocks जो है वो एंड ऑफ सितंबर में अपने पंख गिराते हैं, तो हम गिरे हुए पंखों को भी उठा सकते हैं। मेरा एक वीडियो है जिसमें मैंने बहुत सारे मोर पंख को कलेक्ट किया है जो गिरे हुए हैं, जो खुद मोर ने ही शेड किए हैं, तो ऐसे हम कलेक्ट कर सकते हैं। अब मोर इतने वर्षों से हमारी संस्कृति से जुड़ा है तो कई सारी लोक मान्यताएं होती है। ऐसा भी माना जाता है कि मोर जो है वो जानबूझकर पॉइजनस सब्सटेंसेस यानी कि जो जहरीली चीज़ें हैं उनको खाता है ताकि वो इन जहरीली चीज़ों से इम्यून हो सके और उसका जो कलर है और ज़्यादा भड़कीला और चमकदार हो सके। आ, ऐसा एक वैलिड पॉइंट भी है क्योंकि कई सारी स्पीसीज़ में फ्लोरा फौना में ये देखा जाता है जिसको अपोजमेटिज्म कहा जाता है। तो ये इस पॉइंट में एक मेरिट तो है। बुद्धिस्ट डीटी जो Mahamayuri है वो उसमें भी डिपिक्ट किया गया है मोर को। तो और एक इंडिक रिलीजन में ये मोर की वैल्यू है। क्योंकि इस वीडियो में बहुत विस्तार में मोर के बारे में बातें हो रही है तो हम एल्बिनो Peacock के बारे में भी बात कर ही लेते हैं, जो सफ़ेद मोर होते हैं, पूरे सफ़ेद। तो जो White Peacock होते हैं वो कोई सेपरेट स्पीसीज नहीं होती है, वो जेनेटिक वेरिएशन Indian peafowl में जो होता है तब जो होता है उसके कारण मोर सफ़ेद हो जाते हैं। और ये वाइट कलर के पीछे कारण होता है leucism, जिससे क्या होता है इनका पिगमेंटेशन बहुत कम हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है इनके पंखों में। और वाइट मोर जो है वो बहुत रेयर होते हैं, एक्सट्रीमली रेयर होते हैं। और इन द वाइल्ड कैप्टिविटी में इनको प्रमोट किया जाता है, लेकिन वाइल्ड में बहुत कम होते हैं। और इनका जो ब्राइट वाइट कलरेशन होता है इजी टारगेट बना देता है इनको प्रेडेटर्स के लिए, तो सक्सेसफुल नहीं हो पाते। मोस्ट वाइट Peacock जो है, peafowl जो है, एक रिजल्ट है सिलेक्टिव ब्रीडिंग जो कैप्टिविटी में। अब हम बात करेंगे मोर के बारे में, जो बहुत सारी, बहुत सारे फैक्ट्स हैं उनके बारे में, बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं वो मैं शेयर करना चाहता हूँ। जो मोर होते हैं वो अपने फैंसी, ये जो फैंसी टेल होती है उनकी टेल Feathers होते हैं, इनके साथ इनका जन्म नहीं होता है। मेल Peacocks जो है वो ओवर द टाइम डेवलप करते हैं।
और इसीलिए जो मेल पीचिक होता है, वो कोई ऐसा शोई ट्रेन डेवलप नहीं करता, तब तक जब तक वो तीन साल का नहीं हो जाता। और एक बहुत मुश्किल होता है एक पी चिक की, यानी मोर के बच्चों के सेक्स को पता लगाना, क्योंकि नियरली आइडेंटिकल होते हैं अपनी माँ से और छः महीने के बाद ही मेल जो है वो थोड़ा कलर चेंज। और जैसा कि मैंने कहा, इनको मारने की ज़रूरत नहीं है इनके पंखों के लिए। मोर जो है लकीली खुद ही अपने पंखों को शेड करते हैं हर साल मेटिंग सीज़न के बाद। तो इनके पंखों को हम इसी तरीके से कलेक्ट कर सकते हैं और अपने पास रख सकते हैं। जो एवरेज Lifespan होती है मोर की, वो वाइल्ड में बीस साल होती है और कैप्टिविटी में उससे ज़्यादा। तो बीस से तीस साल की इनकी उम्र होती है और ये उड़ सकते हैं इनके बड़े ट्रेन के बावजूद। Peacock का जो टेल फेदर होता है वो बहुत छः फीट लंबा हो सकता है, जो कि इनको, जो कि इनकी बॉडी का साठ प्रतिशत होता है लेंथ में। और इतने सारे ऑड प्रपोर्शंस के बावजूद भी ये बर्ड जो है उड़ सकते हैं, बहुत अच्छा उड़ सकते हैं, लेकिन दूरी तक नहीं उड़ पाते। मैंने आपको बताया कि किस तरीके से कैप्टिव ब्रीडिंग में एक ऐसा ट्रेंड डेवलप होता है जिसमें इनमें वाइट फेदर्स आ जाते हैं, इसको ल्यूसिज्म कहा जाता है। और एक जेनेटिक म्यूटेशन है जिसमें पिगमेंटेशन की कमी हो जाती है। और ऐसे जो पीफाउल्स होते हैं इनको हम एल्बिनो कहते हैं, लेकिन इनकी कोई आंखें लाल नहीं होती। जो भी ल्यूसिज्म वाले एनिमल होते हैं उनकी नॉर्मल आंखें रिटेन होती है, नॉर्मल आंखों का कलर रिटेन होता है। तो ऐसा भी मैंने सुना है कि एक समय पर इनके मांस को खाया जाता था, इनका शिकार होता था इनको खाने के लिए। आज क्या ये होता है मुझे नहीं मालूम, अगर आपको पता है तो आप कमेंट में मुझे बताइए क्या ये ऐसा होता है, कहाँ पर होता है, आप प्लीज़ कमेंट में मुझे बता सकते हैं। अब इस वीडियो में उस पॉइंट पर आते हैं जो कि मोर पंख को काफ़ी खूबसूरत बना देता है। ख़ास तौर पर जो मेल Peacock होते हैं उनके पंख इतने खूबसूरत क्यों लगते हैं उसके बारे में बात करेंगे। इसके पीछे का कारण ये है कि इनके पंख जो है उन पर बहुत छोटे क्रिस्टल जैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं और यही ये जो माइक्रोस्कोपिक, माइक्रोस्कोपिक क्रिस्टल जैसे स्ट्रक्चर होते हैं ये रिफ्लेक्ट करते हैं बहुत सारी वेवलेंथ की लाइट को और डिपेंड करता है कहाँ पर ये मौजूद है, ब्राइटनेस कितनी है, और यही इनको ये ब्राइट फ्लोरोसेंट कलर्स प्रोवाइड करते हैं। लेकिन ऐसा हर स्पीसीज़ में नहीं होता। हमारा जो इंडियन Peacock है, इंडियन Peafowl है, वही इसी स्पीसीज़ में ऐसे स्प्लेंडिड प्लूमेज दिखाई देते हैं। जो दूसरी दो स्पीसीज़ है वो छोटी होती है और उनमें फ्यू सेट्स ऑफ Feathers ही होते हैं और इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव प्लूमेज नहीं होता। मोर जो है ओमनीवरस है, फीड करते हैं ग्रेन्स पर और ग्रीन क्रॉप्स पर भी।
कई सारे एग्रीकल्चरल फील्ड्स में हम जो खेती करते हैं, जो पाक उगाते हैं, उन, उनको भी ये खाना पसंद। आइए तो अब आते हैं इस वीडियो के लास्ट टॉपिक में, जिसको मैं इस वीडियो में कवर करना चाहता हूँ। इनकी जो रूस्टिंग हैबिट है बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत रिसर्च का एक सब्जेक्ट है, क्योंकि ये सबसे पहले तो देखिए मास रूस्टिंग करते हैं, यानी कि ग्रुप बना करके, और सुबह के अगर बात सुबह से शुरू करते हैं तो ये सुबह के दौरान जब मॉर्निंग होती है तो मेल कुछ फीमेल्स को लेकर के, जिसमें कई बार सब एडल्ट्स को लेकर के, कई बार फीमेल्स के साथ उनके बच्चे भी होते हैं, ये ग्रुप बना करके अपनी रूस्टिंग एरिया को छोड़ते हैं और ये जाते हैं जंगलों के जो क्लियरिंग्स होते हैं, खेत खेत होते हैं, कल्टीवेटेड फील्ड्स होते हैं, ऐसी जगहों पर जाते हैं जहाँ पर इनको फो, ये फोरेज कर सके, खाना ढूंढ सके। और ये होता है अर्ली मॉर्निंग आवर्स में। जो मिड जब मिड डे आता है तो ये अपना तेज़ धूप के दौरान ये अपना समय छायादार वृक्ष के नीचे या फिर पानी के स्रोत के आसपास बिताना पसंद करते हैं। फिर लेट आफ्टरनून में वापस से ये वापस से एक बार सेकेंड टाइम ये जाते हैं लेट आफ्टरनून में, और फिर डस्क होते ही वापस अपनी रूस्टिंग साइट पर आ जाते हैं, अपने पसंदीदा बड़े पेड़ पर आकर बैठना पसंद करते हैं। तो देखा जाए तो Peafowl जो है ये रूस्ट करते हैं अपने पसंदीदा पेड़ों पर इनएक्टिव पीरियड में, नून में और लेट इवनिंग आवर्स यानी कि रात के समय। और इनकी कुछ फेवरेट species होती है पेड़ों की, जो कॉमनली देखी जाती है, जो इनको पेड़ पसंद है बैठने के लिए, आराम करने के लिए, सोने के लिए। तो उसमें अकेशिया निलोटिका, बबूल का पेड़, बैनियन बड़ का पेड़, जिजिफस की कई species है। फिर गुजरात में मैंने देखा है कि नीम का पेड़ काफ़ी प्रेफर्ड है, लेकिन उनको उतना पसंद नहीं है नीम का पेड़ क्योंकि छोटा और उतना ज़्यादा सेफ्टी नहीं प्रोवाइड करता। देखिए रूस्टिंग में बेसिकली इनको एक सेफ पेड़ चाहिए जहाँ पर ये आराम से रह सके। इनकी साइज़ बहुत बड़ी होती है तो ये मूव कर सके, ऐसा ऐसी ब्रांचेस वाला पेड़ इनको पसंद आता है। और ऐसे पेड़ जिसमें कांटे होते हैं वो भी इनको पसंद है, जैसे जिजीफस और बबूल। और इनके जो पसंदीदा पेड़ है ये इस पर भी डिपेंड करता है कि कौन से राज्य में, कौन से रीजन में ये मोर मौजूद है। जैसे कि क्योंकि हर पेड़ हर जगह पर नहीं होता है तो रीजन वाइज भी इनको हम कैटेगराइज कर सकते हैं।
तो अगर मैं गुजरात राज्य की बात करूँ तो यहाँ पर देखा गया है कि नीम का पेड़, बरगद का पेड़, यूकेलिप्टस, नारियल का पेड़, कोकोस न्यूसीफेरा, इन इन पेड़ों पर बैठना पसंद करते हैं। कई बार ये बिल्डिंग्स पर भी बैठते हैं, जो इंसानों द्वारा बनाए गए स्ट्रक्चर्स है उस पर भी बैठते हैं। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, यहाँ पर कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में देखा गया है कि ये पुराने शीशम के पेड़, पीपल के पेड़, गुलमोहर, नीम, इमली, इन पेड़ों पर भी बैठते हैं। Roosting behaviour जो पीफाउल्स में देखा जाता है इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है स्टडी करना, क्योंकि इनसे इनकी सर्वाइवल जुड़ी है। क्योंकि एक तो ये पेड़ इनके हीट को कम करते हैं, हीट लॉस कम हो जाता है, फिर इकट्ठा होते हैं सारे मोर तो इंफॉर्मेशन शेयरिंग होती होगी, फिर बेटर प्रोटेक्शन मिलता है इनको प्रेडेटर्स से, ख़ास तौर पर रात के समय पर। इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करना चाहूँगा। आज का मैसेज बस इतना है कि मोर काफ़ी खूबसूरत है, हमारे कल्चर से जुड़ा है, इसकी पॉपुलेशन में गिरावट ना आए, इसके लिए हम सबको प्रयत्न करने चाहिए।